नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर विशाखा है। मैं आयुर्वेदा एक्सपर्ट हूँ IAFA Ayurveda इंडिया में। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो सोरायसिस, इस बीमारी से जुड़े कुछ सवालों के बारे में मैं आपको जवाब देने वाली हूँ। ये वो सवाल है जो ज़्यादातर सोरायसिस के पेशेंट्स और उनके रिलेटिव्स हमसे जानना चाहते हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सोरायसिस किस वजह से होता है, इसके कारण क्या है, किन लोगों को ये होता है, इसी के साथ इसके लक्षण क्या है, किस स्थिति में सोरायसिस की बीमारी बढ़ जाती है, इसी के साथ इस बीमारी का आयुर्वेद में क्या इलाज है, आपको आयुर्वेदा के हिसाब से अपनी दिनचर्या में, अपने खान पान में क्या-क्या परिवर्तन करना है, इस सभी चीज़ों की जानकारी मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। सोरायसिस क्या है? सोरायसिस ये एक त्वचा रोग है। It is a common chronic skin disorder जो कि ऑटो इम्यून डिजीज, यानी कि जब हमारा शरीर हमारा ही दुश्मन बन जाता है, उसको हम ऑटो इम्यून डिजीज कह सकते हैं, जिसमें कि हमारे शरीर के एंटीबॉडीज जो कि इन्फेक्शन को मारने के लिए बनते हैं, वो जब इन्फेक्शन की जगह हमारे ही शरीर के स्वस्थ यानी कि हेल्दी सेल्स पर अटैक करते हैं, उसे हम ऑटो इम्यून डिजीज कहते हैं। तो सोरायसिस एक इस तरीके की ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। अगला सवाल जो हमसे ज्यादातर पूछा जाता है वो है कि सोरायसिस की बीमारी एक दूसरे से फैल सकती है क्या? क्या ये बीमारी कंटेजियस है? तो इस सवाल का जवाब है नहीं। Psoriasis is not a contagious disease. ये एक दूसरे को छूने से या एक दूसरे के साथ रहने से नहीं फैलती है। तो इस बीमारी के कारण क्या है? तो कारण कुछ इस प्रकार है। अनुवांशिक कारण यानी कि जेनेटिक फैक्टर्स, इसकी वजह से लोगों में सोरायसिस पाया जाता है। इसी के साथ एक्सटर्नल फैक्टर्स यानी कि बाह्य कुछ कारण जिस वजह से लोगों में सोरायसिस होता है। इस बीमारी के ट्रिगर्स क्या हैं? ऐसे कारण जिस वजह से ये बीमारी बढ़ती है वो कुछ इस प्रकार है। ठंड के मौसम में या ड्राई मौसम में हम देखते हैं कि पेशेंट्स में सोरायसिस की तकलीफ बढ़ जाती है। इसी के साथ स्मोकिंग करने से या स्मोक इनहेलेशन के कारण, मतलब आप किसी ऐसी जगह पे काम करें जहां की बहुत धुआं हो रहा है, उस वजह से भी ये बीमारी हो सकती है। इसी के साथ दारू का सेवन करने से, उसके अलावा ज़्यादा स्ट्रेस लेने के कारण भी ये बीमारी बढ़ जाती है। इसी के साथ किसी भी तरीके की स्किन इंजरी यानी कि ऐसी कुछ इंसेक्ट बाइट या फिर सनबर्न जैसे कि धूप में ज़्यादा टाइम रहने से भी ये बीमारी हो सकती है। उसी के साथ गले के इन्फेक्शन या स्किन इन्फेक्शन की वजह से भी सोरायसिस की बीमारी बढ़ जाती है। तो ये कुछ कॉमन कॉजेज है, ट्रिगर्स है जिसकी वजह से सोरायसिस पेशेंट्स में जनरली हम देख सकते हैं कि बढ़ गया है। तो अब जानते हैं आयुर्वेदा सोरायसिस के बारे में क्या कहता है। आप अपनी स्क्रीन पे जो देख रहे हैं यह अष्टांग हृदय संहिता का एक श्लोक है। आयुर्वेदा के हिसाब से सोरायसिस ये एक कुष्ठ रोग है। उसमें से भी अगर हम एकदम बारीकी से आपको बताएं तो ये सिद्धम कुष्ठ के अंतर्गत आता है। सिद्धम इस बीमारी के लक्षण कुछ इस प्रकार हैं। शरीर पे लाल चट्टे उठना और जिसमें जो चमड़ी है वो एक चांदी की परख की तरह सिल्वरिश जो लाइनिंग रहती है वो निकलती है। इसी के साथ जो हमारे जॉइंट्स है वो सब सूज जाते हैं और उसमें एक तरीके की अकड़न आ जाती है। इसी के अलावा जो नाखून है, नाखून मोटे हो जाते हैं। उसी के अलावा इस बीमारी में देखा जाता है कि ड्राइनेस के कारण पेशेंट को खुजली होती है और कई बार वहां से खून भी निकलता है। तो ड्राइनेस की वजह से जो ईचिंग होती है उसकी वजह से हम ब्लीडिंग भी देख सकते हैं। तो ये रहे कुछ सिम्टम्स जो हम जनरली देख सकते हैं सिद्धम यानी कि सोरायसिस में। सोरायसिस ये बीमारी हमें ज़्यादातर देखने को मिलती है स्कैल्प पर यानी कि सर की त्वचा, चेहरे पर, हथेलियों पे, एल्बो पर, घुटनों में, तलवे में और पीठ के निचले हिस्सों में। ये कुछ कॉमन लोकेशन है, कुछ कॉमन जगह है जहां पर ये बीमारी हमें देखने मिलती है। इसके अलावा भी ये शरीर पे दूसरी जगहों पे पाया जा सकता है। ये तो हो गई समस्या की बात। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ सोरायसिस के समाधान के बारे में। आयुर्वेदा के हिसाब से आप क्या कर सकते हैं सोरायसिस की बीमारी को ठीक करने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी पथ्य के बारे में। पथ्य यानी लिस्ट ऑफ डूज। इस बीमारी में आपको क्या-क्या चीजें फॉलो करनी है उसकी जानकारी मैं आपको देती हूँ। तो सबसे पहले है पुराना धान्य। आपको जितना पुराना चावल हो, गेहूं हो, वो सारी चीजें खानी है इस बीमारी में। इसी के साथ फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को अपने डाइट में लाइए।
उसी के साथ साथ गर्म पानी का सेवन करें, हरा चना खाएं, अनार का फल खाएं, आंवला खाएं। ये तो हो गई खाने के बाद। अब रूटीन में जो आपको बदलाव लाना है वो है कि पहले का खाना जब पच जाए उसी के बाद अगले खाने का सेवन करें। ऐसा नहीं कि आप हर दो-दो घंटे पे खाएंगे या फिर आपका लंच टाइम इस टाइम पे है, भले आपको भूख नहीं लगी फिर भी आप खाएंगे, तो ऐसा ना करें। जब आपको भूख लग रही है और पहले का खाना पच चुका है उसी के बाद अगले मील का सेवन करें। इसी के साथ सात घंटे की नींद जरूर लें। इसके अलावा एक्सरसाइज की आदत डालें। उसी के साथ साथ अपने दोस्तों से और परिवार के साथ घुले मिले और अच्छे संबंध बनाएं, क्योंकि स्ट्रेस कम करने से इस बीमारी में बहुत ज्यादा पेशेंट को फायदा होता है। इसी के साथ सुबह की और शाम की धूप लें। सूर्योदय और सूर्यास्त के टाइम पे जरूर आप टहलने निकले और तभी जो सूरज की किरणें रहती हैं उसका सेवन करें, उससे इस बीमारी में बहुत ज्यादा लाभ होता है। अब मैं आपको अपथ्य के बारे में बताऊंगी, यानी कि लिस्ट ऑफ डोंट्स, इस बीमारी में आपको क्या-क्या चीजें अवॉइड करनी है। तो सबसे पहले है ज्यादा तीखा, मीठा, खट्टा या नमकीन पदार्थों का सेवन न करें। इसी के साथ फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स यानी कि किण्वित पदार्थों का सेवन न करें। उसके अलावा नॉनवेज, सॉफ्ट ड्रिंक्स, दही, उड़द दाल, इन सभी चीज़ों को अवॉइड करें। पापड़, ये सभी चीज़ों का सेवन न करें। इसके अलावा बासी खाना न खाएं। रीहीटेड फूड यानी कि हम बार-बार जिस खाने को गर्म करके खाते हैं वैसे न करें। फ्रेश खाना बनाएं और उसे फ्रेश ही खाएं। कोशिश करें कि माइक्रोवेव का यूज़ आप न करें खाने को गर्म करने के लिए। इसी के साथ-साथ अल्कोहल यानी कि दारू और सिगरेट का सेवन न करें। उसी के अलावा जब भी भी आपको सोरायसिस की तकलीफ लग रही है कि बढ़ रही है और आप एसी कमरे में ज़्यादा टाइम तक काम करते हैं तो बाहर निकलिए और थोड़ा सा वॉकिंग पे जाइए, धूप का सेवन करिए, क्योंकि ज़्यादा लंबे समय तक एसी रूम में रहने से भी इस बीमारी में तकलीफ हो जाती है। इसी के साथ दिन में सोने से यानी कि दिवा स्वाप करने की वजह से भी ये तकलीफ लोगों में हम देख सकते हैं। उसी के अलावा ज़्यादा स्ट्रेस लेने की वजह से भी ये बीमारी बढ़ सकती है। तो कोशिश करें ये सारी चीज़ों को आप अवॉइड करें ताकि सोरायसिस की बीमारी आपकी जल्द से जल्द ठीक हो जाए। अब मैं आपको बताऊंगी योगा आसना जो आपको सोरायसिस ठीक करने के लिए करने हैं।
सोरायसिस में योगा करने की वजह से आपके शरीर का जो ब्लड सर्कुलेशन है, जो रक्त संचार है, वो इंक्रीज होता है, वो बढ़ता है, जिसकी वजह से शरीर की रोग प्रतिकार शक्ति यानी कि इम्यूनिटी भी इन्हांस होती है बॉडी की। तो जो योगा आसन आपको इस बीमारी में करने हैं वो कुछ इस प्रकार है। सर्वांग आसन, शवासन, वज्रासन, पश्चिमोत्तासन, सूर्य नमस्कार, सुप्त बंध कोणासन, सुखासन। इन सभी आसनों के अलावा प्राणायाम की भी प्रैक्टिस जरूर करें, जिसकी वजह से जो आपका ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छा होगा और मेंटल पीस होगा। तो चलिए अब चलते हैं सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट की तरफ, आयुर्वेदा में इसका ट्रीटमेंट। आयुर्वेदा में इस बीमारी का ट्रीटमेंट हम तीन तरीकों से करते हैं, अभ्यंतर चिकित्सा, बाह्य चिकित्सा और पंचकर्म चिकित्सा। तो अभ्यंतर चिकित्सा यानी कि इंटरनल ट्रीटमेंट में हम इस बीमारी में पेशेंट को देते हैं अविपत्तिकर चूर्ण, त्रिफला चूर्ण, कैशोर गुग्गुल, खदिरारिष्ट, महातिक्त कषाय और आदि दवाइयाँ। इसके अलावा बाह्य प्रयोग में यानी कि एक्सटर्नल एप्लीकेशन में हम पेशेंट को देते हैं तक्रधारा, स्वेदन, अभ्यंग और शालन जैसे प्रोसीजर्स का लाभ की वजह से पेशेंट में ये बीमारियां ठीक होती है। इसी के साथ सिंगल हर्ब थेरेपी में हम पेशेंट को देते हैं हर्ब्स लाइक लजालू, कटुरोहिणी, हरितकी, हरिद्रा, आमलकी, निम्ब, पटोल आदि जैसे द्रव्यों का सेवन किया जाता है इस बीमारी में। इसी के साथ पेशेंट को पंचकर्म चिकित्सा में हम वमन, विरेचन और रक्तमोक्षण जैसे प्रोसीजर्स देते हैं। अब ये दवाइयाँ और ये प्रोसीजर जो है ये किस बेसिस पे डिसाइड होता है, तो ये आपको बीमारी कितने सालों से है, किस एक्सटेंट तक है, कितना गहराई तक ये आपके शरीर में है, आपके शरीर में कौन से दोषों की वृद्धि हुई है, इन सभी चीज़ों को देखकर ही इन दवाइयों का कॉम्बिनेशन पेशेंट को दिया जाता है। तो ध्यान रखिए, किसी भी दवाई का सेवन खुद से ना करें, एक्सपर्ट की सलाह ज़रूर लें। अगर आपको सोरायसिस के बारे में और जानकारी चाहिए तो हमारी वेबसाइट पे ज़रूर जाए। वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है, तो उसे ज़रूर देखें। इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और नीचे कमेंट करके हमें बताइए कि आपको और किस बीमारी के बारे में जानना है हमसे।
इसी के साथ अगर आप या आपके संबंधित किसी भी इंसान को सोरायसिस या फिर किसी और त्वचा रोग या एलर्जी की परेशानी है तो आप हमारे साथ अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारे फाउंडर डॉक्टर साहिल गुप्ता, इन्हें चौदह वर्षों से भी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, अनुभव है एलर्जी और त्वचा विकार ठीक करने का। तो इनके साथ अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आप स्क्रीन के पे दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को थम्स अप दीजिएगा। इसी के साथ आपकी कोई भी शंका या समस्या है उसे आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मैं डॉक्टर विशाखा आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, एलर्जी फ्री रहें। Thank you for watching.